नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी और पढ़ाई जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आज बहुत ही अच्छी आप लोगों के लिए एक न्यूज़ है कि यूपी पुलिस में एसआई और एएसआई के लिए कुछ पोस्ट आई हुई है और उसके बारे में हम आप लोगों को डिटेल देने वाले हैं कि उसके लिए Qualification क्या है, Age लिमिट क्या है और उसके लिए फिजिकल में क्या होने वाला है, हाइट चेस्ट क्या होने वाला है, सब कुछ जानकारी देने वाले हैं और कौन कौन सी आपके पास डिग्रियां होनी चाहिए, जैसे ओ लेवल है तो ओ लेवल के समकक्ष क्या होनी चाहिए, उसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं और कौन कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे और जितनी भी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए जानकारी हो सकती है सारी जानकारी देने वाले हैं। टाइपिंग टेस्ट होगा तो टाइपिंग टेस्ट में का कैसे होगा टाइपिंग टेस्ट और क्या उसकी स्पीड होनी चाहिए, ठीक है, तो सब कुछ जानकारी देने वाले हैं बच्चों। देखिएगा जो कुल आ, पोस्ट है ये देखेंगे दोस्तों आप लोग, कुल जो पोस्ट है ये 921 है, ठीक है। ये वो वाली यूपीएसआई की वैकेंसी नहीं है जिसमें नॉर्मल ग्रेजुएशन मांगा जाता है, ये इसमें कुछ विशेष डिग्रियां हैं, ओ लेवल है और ओ लेवल के समकक्ष हैं, ठीक है, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए डायरेक्ट चलते हैं नोटिफिकेशन पे दोस्तों। ये रहा नोटिफिकेशन, आप देखेंगे तो इस नोटिफिकेशन में पूरी आ, लिखी हुई है, यहां पे आप इसे पढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक, उप निरीक्षक मतलब ये गोपनीय एक अलग पोस्ट है, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक एक अलग पोस्ट है एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक मतलब एएसआई के लिए लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2023, तीन अलग अलग प्रकार के इसमें वैकेंसी है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं, यहाँ पे आप लोग देखेंगे आ, सबके बारे में बात कर लेते हैं किसके लिए कितनी पोस्ट है। ये पहला है, ये दूसरा, ये तीसरा। ये पुलिस पुलिस उपनिरीक्षक, ये एसआई वाली है और इसमें गोपनीय के लिए है और ये बोल रहा है पे बैंड 9300 से 34800 व ग्रेड पे 4200 है, लेवल 6 है, 35400 से 1,12,400, ठीक है। और इसमें संख्या जो है पदों की दो सौ अड़सठ है। उसके बाद से बोल रहा है पुलिस उप, देखिएगा पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक वाला है, ये क्लर्कल वाला है, यहाँ पे ये उप सहायक उप उप निरीक्षक है यानी एएसआई का है, पे बैंड है 5200 से 20200 व ग्रेड पे 2800, लेवल 5 है 29200 से 92300। इसमें जो टोटल पदों की संख्या है ये चार सौ उनचास है। उसके बाद से बात करेंगे तीसरा जो है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा वाला है, समूह ग है और यहां पे देखेंगे सारे समूह ग के ही है, पे बैंड 5200 से 20200 वह पे <coughs> वह ग्रेड पे 2800, लेवल 5 है 29200 से 92300, ठीक है। तो दो एएसआई है, एक एसआई है, ठीक है। यहां पे देखेंगे इसमें कितने पोस्ट है 204, टोटल पदों की जो संख्या है वो 921 है। चलिए यहां पे आगे हम बात कर लेते हैं इसमें। अब यहां पे अलग अलग, जैसे पहला जो आपका था पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय वाला, इसमें अगर देखा जाए तो कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी है तो यहां पे डिटेल उसकी दी गई है। अनारक्षित यानी कि जनरल के लिए 114, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 25, आ, कितना 25, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 71, अनुसूचित जाति के लिए 54 54, उसके बाद अनुसूचित जनजाति के लिए 4। टोटल जो पोस्ट है ये गोपनीय वाले में दो सौ अड़सठ है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे इसमें ख यानी कि जो दूसरा पोस्ट है, दूसरा जो है एएसआई वाला, पुलिस सहायक उप निरीक्षक वाला, लिपिक वाले में क्या है बच्चों देखेंगे आप लोग, अनारक्षित के लिए एक सौ छियासी, उसी प्रकार से आर्थिक कमजोर कम, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 43, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 120, अनुसूचित जाति के लिए देखेंगे तिरानवे और अनुसूचित जनजाति के लिए 7। टोटल ये लिपिक में कितने पोस्ट है चार सौ उनचास, ठीक है। ऐसे ही आगे देखेंगे जो तीसरा जो है, जो तीसरा टाइप वाला है वो है पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा वाला। इसमें कितनी है अलग अलग कैटेगरी के अनुसार देखेंगे, अनारक्षित यानी जनरल के लिए 88, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग वाले के लिए 19, उस, उसके बाद से अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 53 यानी तिरपन, अनुसूचित जाति के लिए 42, अनुसूचित जनजाति के लिए 2, यानी लेखा वाले में टोटल देखा जाए तो 204, ठीक है। तो ये रही वैकेंसी की पूरी डिटेल, ठीक है। अब इसमें बात करेंगे कि इसका Syllabus क्या है और आपकी हाइट चेस्ट क्या होनी चाहिए, सब कुछ डिटेल में बात करने वाले हैं। Qualification सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, Qualification क्या होनी चाहिए और कौन कौन से आपके पास डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। चलिए जो जो इंपॉर्टेंट है वो हम पढ़ देते हैं, बाकी इसकी जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम पे दिला देंगे, तो टेलीग्राम से एक बार अपने आप से भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सारी महत्वपूर्ण जानकारी वैसे हम आप लोगों को दे देंगे कम समय में। तो फटाफट देखेंगे आप लोग जो इंपॉर्टेंट डेट है, आवेदन की समय सारणी जो दिया हुआ है, ऑनलाइन देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन या शुल्क जमा प्रारंभ होने की जो तिथि है सात जनवरी, सात जनवरी 2024 से यह फॉर्म भरा जाएगा। और लास्ट जो डेट है इसका वो है स्टूडेंट आप लोग देखेंगे 28 जनवरी 2024। समझ रहे हैं सभी लोग, अच्छे से समझ रहे होंगे। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि जो है 30 जनवरी है, तो इस डेट को मेंशन आपको नहीं देखना है, इस डेट के बारे में नहीं सोचना है। 30 आप देखेंगे 7 से स्टार्ट हो रहा है, कोशिश करेंगे 10 से 12 तक फॉर्म भर ले, ठीक है, उससे ज्यादा आगे नहीं जाएंगे, ठीक है। फॉर्म कोई भी हो पहले भर के उसके बाद से उसकी तैयारी में लग जाना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि लास्ट डेट के पहले भर लेंगे, दो दिन पहले भर लेंगे, तीन दिन, सर्वर बिजी हो जाता है, बहुत से ऐसे स्टूडेंट हम देखें फॉर्म ही नहीं भर पाते, तो ये गलती आपको नहीं करना है। इसमें देखेंगे इसके लिए फॉर्म आप भरेंगे तो कुछ पैसे भी आपको देना पड़ेगा, जो आवेदन शुल्क है वो है चार सौ रुपए है। क्या है? चार सौ रुपए है। फिर उसके बाद से इसमें आप अब देखेंगे अर्हताएं, अर्हताएं यहां पे आगे देखेंगे तो राष्ट्रीयता जो है वो तो भारत का नागरिक हो, ये सारी चीजें तो सबके लिए होती है। चलिए जो जो चीजें हैं ये इंपॉर्टेंट है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस पे बात करेंगे 3.2 वाले पे, ये इंपॉर्टेंट है समझिएगा। शैक्षिक अर्हता जो पहला पोस्ट है किसके लिए, गोपनीय वाला, पुलिस उपनिरीक्षक वाला, गोपनीय पद के लिए जो है इसमें क पढ़िएगा, क में लिखा है भा-, भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता। स्नातक या स्नातक के समकक्ष कोई डिग्री है तो आप यहां तक अभी हैं, ठीक है। और देखिए सिर्फ स्नातक नहीं, आगे देखिए ख भी होना चाहिए। कम से कम देखिएगा, कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकण, हिंदी टंकण मतलब हिंदी टाइपिंग, और टाइपिंग का फॉन्ट भी यहां मेंशन कर दिया, बहुत अच्छी बात है। इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड बोल रहा है पर यूनिकोड में, इंस्क्रिप्ट की जो होता है ना, इंस्क्रिप्ट फॉन्ट जो होते हैं, ये इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड जो बोल रहे हैं ना, तो ये कीबोर्ड का प्रकार नहीं है, ये फॉन्ट है, ठीक है। इंस्क्रिप्ट जो होता है ना फॉन्ट बहुत आसान होता है, जैसे फॉन्ट बहुत प्रकार के होते हैं, इंस्क्रिप्ट हो गया, रेमिंगटन गेल हो गया, और ऐसे ही आप, आपको पता होगा कि कुर्ती दे हो गया, बहुत से फॉन्ट के अलग अलग प्रकार होते हैं। तो इसमें इंस्क्रिप्ट मांग रहा है, इंस्क्रिप्ट आप 15 से 20 दिनों में सीख लेंगे और टाइप भी करने लगेंगे, मतलब आसान है कहे तो, ठीक है। इंस्क्रिप्ट बहुत ही आसान होती है टाइपिंग में अगर बात करें तो, ठीक है। कह रहा है इसमें 25 शब्द, अ, 25 शब्द प्रति मिनट यानी 25 की स्पीड चाहिए, तथा कम से कम यहां पे देखिएगा, कम से कम यहां पे कह रहा है, आगे देखिए 30 शब्द प्रति मिनट की गति से, आ, अंग्रेजी टंकण, ठीक है। हाँ, दोनों चीजें कह रहा है। आगे देखिए गौ वाला में देखिएगा, गौ वाले में बोल रहा है न्यूनतम 80 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी आशुलिपि श्रुति लेख। आशुलिपि श्रुति लेख क्या होता है? शॉर्ट हैंड। ये आसान नहीं, इसको सीखना पड़ता है, जो सीखे होंगे उनके लिए तो फायदा है, ठीक है, नहीं सीखे हैं तो सीखेंगे तो आगे चल के फायदा मिलेगा, ठीक है। तो ये शॉर्ट हैंड की बात कर रहा है और ये बोल रहा है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा अवधारित शुद्धता के आधार पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा, ठीक है। घ वाला पढ़िएगा, सारी चीजें चाहिए, ये नहीं कि सिर्फ आप ग्रेजुएशन है तो नहीं, इसमें आपको सारी चीजें चाहिए अगर आप गोपनीय पद के लिए भर रहे हैं तो। आगे घ वाला पढ़िएगा, भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नाइलिट सोसाइटी, पूर्व में डॉएक सोसाइटी लिखा है, पहले इसकी डॉएक सोसाइटी नाम था, बाद में नाइलिट कर दिया। फिर बोल रहा है से कंप्यूटर में ओ लेवल, देखिएगा ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता आधारित करना आवश्यक है। अब यहां पे बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूजन है जिनके पास ओ लेवल नहीं है। देखिए ओ लेवल नहीं है तो परेशान नहीं होना है, ओ लेवल के बाद भी कुछ लिखा हुआ है, इसे देखिएगा समझिएगा क्या बोला है। ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा, अथवा मतलब अगर ओ लेवल नहीं है तो कह रहे हैं सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। ओ लेवल के सिवा भी बहुत सी डिग्रियां हैं जो ओ लेवल के समकक्ष आ जाती हैं या ओ लेवल से ऊपर आ जाती हैं, उसकी लिस्ट मेरे पास है, हम आपको टेलीग्राम पे दिला देंगे या बोलेंगे उसके बारे में हम एक डिटेल आपको वीडियो दिला देंगे, ठीक है, उससे आप देख लेंगे। अगर वो आप लोगों ने डिग्री आपके पास है बहुत से ऐसे बीएससी में कई सारी है कंप्यूटर से किए हुए हैं, तो उनके लिए भी ये सारी चीजें हो जाती हैं। तो और भी जो भी है उसके समकक्ष उसके लिए है लिस्ट, वो हम आपको टेलीग्राम पे दिला देंगे, बोलेंगे तो वीडियो भी बना के आप लोगों को डिटेल दे देंगे। तो इसके लिए घबराना नहीं है कि ओ लेवल नहीं है, ओ लेवल नहीं है तो बहुत से ऐसी डिग्री है जो उसके समकक्ष है या उससे ऊपर है। देखिएगा उसके बाद से दूसरा जो बोल रहा है, दूसरा देखिएगा, दूसरा पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक पद वाले के लिए जो है वो बोल रहा है क्या, ख क में पढ़िएगा। देखिएगा क में बोल रहा है कि विश्वविद्यालय से बोल रहा है कि यहां कह रहे हैं भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता, यानी आपका ग्रेजुएट हो आप या उसके समकक्ष, ठीक है। आगे बोल रहा है ख वाला पढ़िएगा, ख में बोला है कम से कम 25 शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकण इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड पर यूनिकोड में तथा कम से कम 30 शब्द प्रति मिनट की गति से अंग्रेजी टंकण, ठीक है। इसमें देखेंगे आशु लिपि वाला नहीं मांग रहा है, शॉर्ट हैंड नहीं मांग रहा है, किसमें, लिपिक वाले में। ऊपर वाले गोपनीय वाले में मांगा है, पर लिपिक में क्या है आपसे नॉर्मल टाइपिंग हिंदी इंग्लिश मांग रहा है, ठीक है। आगे देखिएगा, लेकिन इसमें भी क्या है, ये ओ लेवल है, ओ लेवल वाला या उसके समकक्ष वाला सब में है। ग पढ़िएगा, भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नाइलिट सोसाइटी पूर्व में डॉयक सोसाइटी से कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा अथवा देखिएगा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। मतलब उसके समकक्ष कोई भी आपके पास डिग्री है या उससे ऊपर की डिग्री है तो आप फॉर्म भर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, ये चीज बोल रहा है। तीसरा देखिएगा, दूसरे वाले में क्या है, दूसरे वाले में शॉर्ट हैंड नहीं है। तीसरा देखिए, तीसरा बोल रहा है पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा पद के लिए, कह रहे हैं यही चीज कह रहे हैं भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से, ये बोल रहा है वाणिज्य में स्नातक उपाधि या लेखा शास्त्र में परास्नातक डिप्लोमा या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता हो। ये दूसरी चीज है लेखा वाले में, वाणिज्य से में स्नातक उपाधि या लेखा शास्त्र में परास्नातक डिप्लोमा या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समकक्ष अर्हता, ठीक है, ये चीज कह रहा है। आगे ख में देखेंगे, कम से कम पंद्रह शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टंकण इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड पर यूनिकोड में बोल रहा है, ठीक है, ये चीज आसान है, ठीक है, ये चीज आसान है, पर ये डिग्री आपके पास है तो ठीक है। आगे देखिए ग वाले में पढ़िएगा, वही चीज कह रहा है भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नाइलिट सोसाइटी पूर्व में डोएक सोसाइटी से कंप्यूटर में ओ लेवल की परीक्षा उत्तीर्ण करना अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता धारित करना आवश्यक है। यह भी अथवा बोल रहा है डोएक सोसाइटी यानी नाइलिट से अगर आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट है या उसका समकक्ष है या कोई उससे ऊपर भी है तो चलेगा, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। हाँ, उसके समकक्ष कौन सा है, उसके ऊपर कौन सा है, इसके बारे में हम वीडियो बना देंगे, या आपको वो जो पीडीएफ है हमारे पास जो उसके आ, जो उसके समकक्ष आती है या उससे ऊपर आती है उसकी हम आपको टेलीग्राम पे दिला देंगे, ठीक है। बोलेंगे तो वीडियो भी दे देंगे, नीचे कॉमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए ये चीज बोल रहा है, टिप्पणी वाला बोल रहा है कि मतलब अभ्यर्थी वही मतलब इसके पात्र हैं फॉर्म भरने के जिनके पास सर्टिफिकेट अभी है। ये नहीं है कि अपीयरिंग में, अपीयरिंग वाले अभ्यर्थी पात्र नहीं होंगे, ठीक है, ये चीज कह रहा है। आगे देखिएगा, फिर उसके बाद से ये बोल <coughs> हाँ ये बोल रहे हैं आवेदन पत्र में प्रदर्शित शैक्षिक अर्हता की यथार्थता, शुद्धता एवं समकक्षता को सिद्ध करने के लिए अभिलेखी साक्ष्य प्रस्तुत करने का दायित्व अभ्यर्थी का होगा। इस संबंध में बोर्ड का निर्णय अंतिम होगा, ठीक है। डोए के वो बोल रहा है नाइलिट से ओ लेवल की समकक्षता विषयक शासनादेश परिशिष्ट तीन पर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। यहां पे देखिए बोल रहा है कि अधिमानी अर्हता है, अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थी अधिमान यानी प्रेफरेंस दिया जाएगा जिसने डोएक से, देखिएगा प्रेफरेंस क्या होती है, जब दो बच्चों के यानी दो स्टूडेंट के नंबर समान होते हैं और एक के पास कुछ अधिक डिग्रियां होती हैं, जैसे इनमें बता रहा है, अगर ये सब है तो उसको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। जाहिर सी बात है कि उसके पास ज्ञान ज्यादा है और उसके पास डिग्रियां ज्यादा है तो उसे किया जाएगा। यही चीज कह रहा है कि डोएक यानी नाइलिट सोसाइटी से उच्च प्रमाणी प्रमाणीकरण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कंप्यूटर एप्लीकेशन प्रौद्योगिकी में स्नातक उपाधि या उसके उच्च अर्हता प्राप्त किया हो, या दूसरा दूसरा कह रहा है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से मान्यता प्राप्त किसी संस्था या महाविद्यालय विश्वविद्यालय से विधि से स्नातक किया हो। तीसरा कह रहा है प्रादेशिक सेना में कम से कम दो वर्ष की सेवा की हो। उसके बाद से चौथा बोल रहा है राष्ट्रीय कैडेट कोर भी प्रमाण पत्र किया हो, मतलब उसके पास एनसीसी का भी सर्टिफिकेट हो। तो इसे क्या होंगे, जब दो लोगों के बराबर होंगे तो उस पर उन्हें क्या दिया जाएगा, प्रेफरेंस ज्यादा दिया जाएगा, मतलब उसकी वरीयता दी जाएगी कि आप इसके लिए आप पास किए जाएंगे, ठीक है। आयु, आयु इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिए आयु क्या है। भर्ती के लिए यह आवश्यक है कि अभ्यर्थी ने दिनांक एक सात दो हजार तेईस को 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो और 28 वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण न की हो, अर्थात अभ्यर्थी का जन्म दिनांक एक सात उन्नीस सौ पंचानवे से पूर्व यानी एक सात उन्नीस सौ पंचानवे के पहले का नहीं होना चाहिए तथा एक सात दो हजार दो के बाद का ना हुआ हो, यानी इसके बीच होनी चाहिए, ठीक है ये। और इसमें भी एज रिलैक्सेशन भी है, यहां पे पढ़िए, यहां पे लिखा है, यहां पे परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ऐसी अन्य श्रेणी के अभ्यर्थियों केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासी के लिए अधिकतम आयु सीमा में छूट एतर्थ प्रवृत्त शासनादेश में निहित प्रावधानों के अनुसार अनुमन्य होगी। मतलब ओबीसी, एससी, एसटी के जो पांच साल का जो छूट मिलता है वो मिलेगा, कहने का मतलब यह है। चलिए आगे देखिएगा, चरित्र के बारे में बोल रहा है, चरित्र ठीक है, टिप्पणी वैवाहिक परिस्थिति बोल रहा है, कोई दिक्कत नहीं, टिप्पणी शारीरिक स्वस्थता ठीक है। उसके बाद से देखिएगा जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं आप लोग को बता रहे हैं, भर्ती की प्रक्रिया बता रहा है। हाँ, भर्ती की प्रक्रिया आई है ऑनलाइन लिखित परीक्षा, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिस पे आपकी मेरिट बनेगी। ऑनलाइन लिखित परीक्षा कह रहा है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन सही पाए जाएंगे उनसे 400 अंकों की ऑनलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी, जिनमें कुल 200 प्रश्न होंगे। 200 प्रश्न होंगे, क्वेश्चन कितना होगा 200 और नंबर कितना होगा 400, यानी एक क्वेश्चन दो नंबर का होने वाला है। ठीक है, देखिए आगे बोल रहा है क्या, तथा समय अवधि ढाई घंटे यानी 2.30 लिख रहा है, यानी ढाई घंटे होगी इसकी। देखिए इस लिखित परीक्षा में निम्नलिखित चार विषयों का एक वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पत्र होगा। यह ऑनलाइन परीक्षा होगी और इसमें चार पार्ट होंगे। पहला जो पार्ट है सामान्य हिंदी और कंप्यूटर ज्ञान का होगा, ये 100 अंक के होंगे, मतलब इसमें 50 क्वेश्चन आएंगे और ये 100 अंक का होगा। ठीक है, सामान्य जानकारी और सामयिक विषय ये दूसरा है, बोल रहा है कि ये भी 100 अंक का होगा, यानी 50 क्वेश्चन 100 नंबर। ठीक, उसके बाद से बोल रहा है संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा 100 अंक ये भी है, यानी 50 क्वेश्चन 100 नंबर। फिर चौथा जो है और मानसिक अभिरुचि मानसिक अभिरुचि मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धि लब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा, यानी जो रीजनिंग का पार्ट है बच्चों आप लोग समझेंगे, ये भी 100 अंक का है, यानी 50 क्वेश्चन 100 नंबर के। तो देखा जाए तो ये यूपी पुलिस कांस्टेबल की तरह एग्जाम होने वाली है, बशर्ते इसमें कंप्यूटर एक अलग से ऐड है। ठीक है, तो कंप्यूटर आप अलग से पढ़ सकते हैं। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए जो क्लासेस चल रही हैं उससे भी आपको लाभ मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे हम बात कर लेते हैं। कुछ चीजें अलग अलग है तो बोलेंगे तो वो भी चीजें आपको अलग से पढ़ा दी जाएगी। चलिए एक चीज और पढ़िएगा, लिखित परीक्षा में प्रत्येक विषय में 35%, ध्यान दीजिएगा, नॉर्मलाइज अंक और कुल 40% नॉर्मलाइज अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। यानी प्रत्येक विषय में आपको 35% चाहिए ही, और ओवरऑल बोल रहा है 40%, ये नहीं कि 40 पे मेरिट बन जाएगी, उससे ऊपर पे ही बनेगी, लेकिन ओवरऑल 40 ही है और प्रत्येक में ये 35 बोल रहा है। फिर आगे बोल रहा है कंप्यूटर आधारित लिखित परीक्षा प्रणाली के माध्यम से लिखित परीक्षा एक ही दिनांक को एकल पाली में अथवा एक से अधिक पाली में अथवा एक से अधिक दिनांकों में विभिन्न प्रश्न पत्र के साथ विभिन्न पालियों में कराई जाएंगी। ठीक है, इससे कोई दिक्कत नहीं। चलिए नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात की गई है तो चलिए आगे देखिएगा सही प्रश्नों की संख्या। ठीक है, लिखित लिखित <coughs> सॉरी लिखित परीक्षा के लिए विशेष प्रक्रिया का अवधारणा बोर्ड द्वारा किया जाएगा और इसे यथासंभव बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा, बोल रहा है। ठीक है, कोई नहीं। आप देखिएगा उसके बाद से लिखित परीक्षा के बाद बोल रहा है ये आपका अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षण, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद से आपकी शारीरिक मानक परीक्षण यानी शरीर का मापतौल जो भी होगा। चलिए यहां पे बता देते हैं क्या क्या है। कह रहा है लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थी से अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा परीक्षण में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। कुल रिक्तियों की संख्या को दृष्टिकोण में रखते हुए बोर्ड द्वारा योग्यता के आधार पर एवं राज्य की आरक्षण नीति के अनुसार पर इस परीक्षण के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का विनिश्चय किया जाएगा, ठीक है। आगे देखिए कह रहा है अभिलेखों की समीक्षा, मतलब ये अभिलेखों की समीक्षा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका जो जो आपने बताया है कि हम ओ लेवल है या उसके समकक्ष है, उससे ऊपर है, और भी आपका जो ग्रेजुएशन का है, ये सारी डिग्री आपको ले जानी पड़ेगी और वहां पे आपकी जांच की जाएगी, जो जो आप लोगों ने दर्शाया है, यही चीज बोल रहा है। आगे देखिए फिजिकल के बारे में बात करते हैं, तो फिजिकल में बता दें इसमें दौड़ नहीं है, इसमें रनिंग नहीं है, दौड़ नहीं है, दौड़ नहीं है। देखिए शारीरिक मानक परीक्षण, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम शारीरिक मानक न्यूनतम है। मेल के लिए, पुरुष उम्मीदवार के लिए क्या है, ऊंचाई के बारे में बात की जा रही है। सामान्य या अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों के पुरुष अभ्यर्थियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सेंटीमीटर होनी चाहिए, एक तिरसठ चाहिए, ठीक है। आगे ख देखिएगा, अनुसूचित जनजाति के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ छप्पन सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो हाइट तो बहुत ही कम मांगा है, हो जाएगा। चलिए चलिए बच्चों, आप लोगों का है तो तैयारी करिए, लगिए, बड़े आराम से इन सब में नौकरी हो जाती है, लेकिन कुछ विशेष डिग्री हो तो। सीना देखिएगा, सीना चेस्ट, सामान्य या अन्य पिछड़े वर्ग के और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम सीने का माप 77 सेंटीमीटर बिना फुलाए और कम से कम बयासी सेंटीमीटर फुलाने पर, और अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए 75 सेंटीमीटर बिना फुलाने पर और कम से कम 80 सेंटीमीटर फुलाने पर होना चाहिए। देखिए यहां पे एक चीज लिखा है, न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है, यानी 5 सेंटीमीटर सभी के लिए सीना फुलाना अनिवार्य है। यह नहीं है कि आपका बिना फुलाए बयासी है तो आप एलिजिबल हो जाएंगे और फुला नहीं पा रहे, नहीं, बयासी है तो आपको फुला के सतासी करना पड़ेगा, यानी 5 सेंटीमीटर चाहिए और इससे कम नहीं जाना है, ठीक है। 75 से कम नहीं, उधर 77 से कम नहीं, ठीक है। चलिए अब फीमेल की बात कर ले, बच्चियों के लिए बात कर ले, महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम शारीरिक मानक न्यूनतम है, क्या है, ऊंचाई में बोल रहा है सामान्य या अन्य पिछड़े वर्गों तथा अनुसूचित जातियों की महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ख में बोला है अनुसूचित जनजातियों की महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 145 सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। अनुसूचित जनजाति की जो महिलाएं हैं उनकी क्या है 145, बाकी सभी के लिए क्या है यहां पे 150, ये चीज है। और फीमेल में वजन की जिक्र है तो फीमेल में दूसरा पढ़ेंगे ये दो वाला सॉरी वजन, महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 40 किलोग्राम यानी 40 केजी से कम वजन उनका नहीं होना चाहिए, ये चीज है। चलिए जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं सारी चीजें आपको बता दे रहे हैं। यहां पे देखिए कंप्यूटर टंकर एवं आंसू लिपि परीक्षा, जो कंप्यूटर आपका टाइपिंग है या शॉर्ट हैंड है उसके बारे में कह रहे हैं। अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से अहरकारी प्रकृति की कंप्यूटर टंकर परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी, ठीक है। यानी आप जब आपका हाइट चेस्ट फीज ये हाइट चेस्ट हो जाएगा उसके बाद से ये, ये चीजें की जाएंगी टंकर के लिए, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं जो चीजें हैं।
टिप्पणी में पढ़िएगा, लिखित परीक्षा अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा तथा कंप्यूटर टंकण एवं आंसू लिपि परीक्षा में तिथि, परीक्षा की तिथि और समय की समय की सूचना बोर्ड की वेबसाइट पर यथासंभव अधिसूची अधिसूचित की जाएगी। ठीक है, इसके बारे में तो ये वेबसाइट है, इसका याद रखिएगा U P P B P B dot G O V dot in ये वेबसाइट है। चलिए आगे हम आप लोगों से बात करेंगे यहाँ पे। हाँ, यहाँ पे देखिए जो जो हाँ चिकित्सा परीक्षा यानी आपका मेडिकल के बारे में बात की जा रही है, फिर चरित्र सत्यापन, आरक्षण व आयु सीमा में छूट, तो आरक्षण के लिए और आयु सीमा में आप लोगों को बताए हैं ओबीसी एससी एसटी को पांच साल की छूट है, और जो आ, जो देखिए अनुसूचित जाति के लिए पांच वर्ष दिया है, अनु आ, उसके देखिए सॉरी अनुसूचित जाति के लिए यह है, अनुसूचित जनजाति के लिए भी पांच वर्ष है, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए भी पांच वर्ष है, और उसके बाद सीडब्ल्यूएस के लिए नहीं। यहाँ पे आगे बात करेंगे स्वतंत्रता सेनानी के लिए, भूतपूर्व सैनिक के लिए तीन वर्ष, ठीक है, ये सारी चीजें यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए आगे देखेंगे, इस नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं, पूरी डिटेल में ही बात करते हैं। हाँ, क्योंकि ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, जो जो जरूरी चीजें हैं हम आप लोगों को पढ़ के सुना दे रहे हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, आवेदन करेंगे आप यूपी पुलिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है UPP BPB B P B dot G O V dot in पे, ठीक है, इससे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और जब स्टार्ट होगा तभी, ठीक है। चलिए आगे आगे देखेंगे, इसमें आगे देखते रहिएगा। ऑनलाइन शुल्क भुगतान, ठीक है, आप सभी को ऑनलाइन शुल्क के बारे में पता ही है, चार सौ रुपए है। हाँ, डीजी लॉकर के बारे में बोल रहा है, शैक्षिक एवं आरक्षण से संबंधित अन्य प्रमाण पत्रों को डीजी लॉकर के माध्यम से अपलोड करना, ठीक है। अभी यूपी पुलिस में भी डीजी लॉकर के लिए बोला था, लेकिन ऐसे ही अपलोड हो जा रहा है, तो डीजी लॉकर से भी अपलोड हो जा सकता है, आसान है। फोटोग्राफ एवं हस्ताक्षर समझ ही रहे, फोटो कैसी होनी चाहिए इसके बारे में बताया है, पांच के बी से बीस के बी कम ऐसा कुछ बता रहा है। चलिए ठीक है, हाँ ये तो हो जाएगा आवेदन की प्रक्रिया के अन्य महत्वपूर्ण बिंदु। अभी डिटेल Syllabus के बारे में हम आप लोगों से बात करेंगे, इसमें जो जो चीजें हैं ना वो सारी चीजें हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। हाँ, बोर्ड का निर्णय अंतिम होगा, ये तो सबके लिए होता है। चलिए यहां पे देख लीजिए एक बार डिटेल Syllabus. यहां पे देखिए लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम, उत्तर प्रदेश पुलिस लिपिक लेखा एवं गोपनीय सहायक संवर्ग की लिखित परीक्षा, देखिएगा का पाठ्यक्रम दिया है। वही पाठ्यक्रम है जो अभी हम लोगों ने ऊपर देखा कि सामान्य हिंदी कंप्यूटर ज्ञान सौ अंक का है, सामान्य जानकारी सामान्य विषय पे सौ अंक का है, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा सौ अंक का है, फिर उसके बाद से मानसिक अभिरुचि परीक्षा, तार्किक परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा सौ अंक का है, ठीक है। ये चीजें यहाँ पे कह रहा है। चलिए ये यूपी पुलिस के ही तरह है, बस इसमें कंप्यूटर ऐड है बात करें तो। फिर आगे देखेंगे यहां पे लिखा है सामान्य हिंदी, यहां पे सामान्य हिंदी का पूरा बताया हुआ है कि किस किस चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। तो आप यहां पे देखेंगे हिंदी और अन्य भारतीय भाषाएं, हिंदी व्याकरण का मौलिक ज्ञान, हिंदी वर्णमाला, तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, अनेकार्थ, अनेकार्थ वाक्यांशों के स्थान पर एक शब्द समरूपी भिन्नार्थक शब्द, अशुद्ध अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करना, लिंग वचन कारक सर्वनाम, यही सब देख रहे हैं कि ये सब है और ये सब हिंदी आपको यूपी पुलिस में भी पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। चलिए कंप्यूटर में देखेंगे तो कंप्यूटर में ये जो है आप देखेंगे तो कंप्यूटर में सिंपल ही दिख रहा है। यहां पे देखेंगे तो टोटल यहां पे 18 टॉपिक दिया गया है, तो ये कंप्यूटर में आपको पढ़ा दिया जाएगा। बोलेंगे पढ़ने की आप लोग अगर इच्छा जाहिर करेंगे तो ये कंप्यूटर पढ़ा दिया जाएगा। कंप्यूटर बहुत ही आसान है, कर लेंगे। उसके बाद से सामान्य जागरूकता सामयिक विषय है, यानी सामान्य जागरूकता में देखेंगे सामान्य विज्ञान, भारत का इतिहास, भारत का स्वतंत्र स्वतंत्रता संग्राम, भारतीय संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था संस्कृति, ये सब दिया गया है। यूपी से रिलेटेड भी है, उत्तर प्रदेश में राजस्व राजस्व वगैरह, यानी यूपी जी के भी इसमें शामिल होगा, ठीक है। आगे देखिए सामयिक विषय यानी कि जो आपका करंट अफेयर है, तो करंट अफेयर में नेशनल इंटरनेशनल सारी मुद्दा जो है वो चीज है, ठीक है। संख्यात्मक एवं मानसिक मानसिक परीक्षा, तो यहां पे देखेंगे संख्यात्मक योग्यता है, ये आपका मैथ का पार्ट है, ये इसी में बच्चों क्या है मानसिक योग्यता यानी रीजनिंग का भी पार्ट है, ठीक है। उसके बाद से जो चौथा है वो मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धि लब्धि परीक्षा, उसके बाद से तार्किक परीक्षा, ठीक है। यहां पे मानसिक अभिरुचि में देखेंगे ये टॉपिक दिए गए हैं। उसके बाद से क्या है बुद्धि लब्धि परीक्षा यानी आईक्यू टेस्ट में ये आपका टॉपिक है। उसके बाद से तार्किक परीक्षा में ये है। तो ये सारी चीजें हम आप लोगों को बताना चाहेंगे कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की जो आपकी क्लास चल रही है उसमें कराया जा रहा है। तो अभी अगर आप चाहते हैं तो आप यूपी पुलिस कांस्टेबल से जुड़ के पढ़िए, उसमें कंप्यूटर बोलेंगे तो आपको अलग से पढ़ा दिया जाएगा। और इसकी फॉर्म भरने की जो तिथि है नोट कर लीजिएगा, फॉर्म जरूर भरिए अगर आपके पास इसके लिए Qualification है तो। और आप लोगों को यह भी बता दें कि ओ लेवल के समकक्ष क्या क्या चीजें हैं, उसके लिए हम आपको पीडीएफ टेलीग्राम पे दिला देंगे और आप बोलेंगे तो उसके लिए हम वीडियो भी नीचे दिला देंगे। तो आप लोग मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और जो स्टूडेंट इसके पात्र हैं, मतलब इसके लिए Qualification रखते हैं, उनके पास इस वीडियो को जरूर शेयर करिए और आज की इस सेशन को आप लोग लाइक जरूर करिए, ठीक है। और बता दें आप लोगों के लिए जो यूपी पुलिस कांस्टेबल की क्लास हम लोग चला रहे हैं वो SSC MAKER के ऐप पे चला रहे हैं, ठीक है। यूपी पुलिस 2023 के लिए हम लोग चला रहे हैं सिपाही बैच, और सिपाही बैच में अभी हम लोग चला रहे हैं क्रैश कोर्स। सिपाही बैच में क्या चल रहा है, क्रैश कोर्स चल रहा है, तो आप सिपाही बैच के क्रैश कोर्स से भी जुड़ के आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, यूपीएसआई के लिए जो आपका एएसआई के लिए पोस्ट है उसके लिए भी लगभग लगभग सेम Syllabus है, कुछ चीजें अलग है तो बोलेंगे तो वो भी अलग से आपको करा दिया जाएगा, बाकी चीजें इससे कवर आपकी हो जाएंगी सारी चीजें, ठीक है। हाँ, कंप्यूटर है तो कंप्यूटर अलग से आपको पढ़ा दिया जाएगा। और आप अगर सिर्फ यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो सिपाही बैच से जुड़िए, उसके क्रैश कोर्स से जुड़िए, क्रैश कोर्स फ्री में दिया जा रहा है और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए। इस सेशन को यहीं तक रखेंगे। बाकी आपको कोई भी जानकारी अगर ऐसी लगी है कि इसमें डाउट है या इसके बारे में और डिटेल में जानकारी चाहिए, या आप ये जानना चाहते हैं कि ओ लेवल के समकक्ष कौन कौन सी डिग्रियां आती हैं या उससे ऊपर कौन कौन सी डिग्रियां होती हैं जिसके चलते हम इस फॉर्म को भर सकते हैं, तो उसके लिए भी अगर जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उसके लिए हम वीडियो अलग से बना देंगे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।